लड़की की पाँच ये शारीरिक हरकत है यानि की पाँच बोडी लेंग्वेजिस बताती है कि वो आपको पसंद करने लगी है आपको समदना चीए इस वीडियो में देख कर Hello Friends, लड़ डिपस यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है सबसे पहला है Mirroring मतलब क्या? इसका मतलब आप जैसा कर रहे वैसा mimic करना उसकी copy करना आपकी languages की, आपकी movements की, आपके connection की आप जो भी करते हैं कैसे लिखते हैं, कैसे हसते हैं, कैसे चलते हैं, कैसे खाते हैं तो दोस्तों के सामने या आपके आगे पीछे जब भी वह होते हैं तो यह mirroring करते हैं यानि कि आपकी नकल करते हैं ये नकल ये उनकी body languages चीजे ये हरकते बताती हैं कि वो आपको कहीं न कहीं पसंद करने लगी है दूसरा है physical proximity देखे physical proximity मतलब कि वो कोशिस करेगी कि आपके पास आकर बैठे वो कोशिस करेगी कि जितना हो सके आपके close रहा जाए physically हो सकता है कि बातों बातों में वो हलका आपको touch भी कर ले कुछ भी लेने देने की बहान है वो आपके shoulder पे या आपके back पे आपके हाथों पे या पैरों पे कई न कई ऐसे touch कर लेगी तो ये कई बार करती है बार बार वो कई जान बुचके भी करते है क्योंकि वो physical connection बनाना चाहती है वो चाहती है कि आप ये देखे कि मैं आपको पसंद करती हूँ तो वो ये कोशिश करती है आप देखेंगे कि अक्सर आप दो लोग बात करते है तो तो लाए distance होता है लेकिन वो आपके एकदम पास आकर बाते करते है कुछ भी बहाना वो डूंटी आपको पकड़ने के लिए या आपको touch करने के लिए ये जो सारी physical proximity ये बताती है कि वो आपको पसंद करते हैं तीसरा है eye contact अगर लड़की eye contact maintain करते है जैसे हम कहते है कि आखों से ही प्यार की शुरुआत होती है तो ये interest और attraction बताता है तो कई बार क्या होता है आप वो देख रहा है आपके सामने जैसे आप देखेंगे वो अपनी आखें फेर लेंगे तो ये जादा जरूरी है देखना कि वो क्या सोच रही है क्या समझ रही है तो ये आपको देखना चाहिए चौता है playing with hair जब भी वो आपको देखेंगी तो वो अपने बालों से खेलने लगेगी या अपनी उंगलियों से खेलने लगेगी ये सब कॉंसेसली होता है यानि कि उनको कई बार हमारे साथ हुआ होगा कि हम देख कुछ और है लेकिन सोच और है ऐसा ही है वो आपको देख रहे हैं इसलिए उनको पता ही नहीं है कि वह अपने बालों से खेल रही है एक nervousness दिखाता है ये दिखाता है कि उनके आस-पास कैसे जाहों वो कुछ सोच रहे हैं आपके आपके सामने, जब भी आपको मिलते हैं, enjoy करते हैं आपकी company, आपके आसपास हसना पसंद करते हैं, वो खुश रखना पसंद करते हैं आपको, कोशिश करते हैं कि आप उनको एक smile दे दे तो वो भी एक smile देते हैं, जिसकी वज़ा से उनका दिन बन जाता है, वो खुश रहते ह सब संकेत है कि वह आपको पसंद करता है बोडी लेंगवेजी से अलग अलग जैसे मिररिंग जैसे फिजिकल प्रॉक्सिमेटी जैसे आई कॉंटेक्ट जैसे प्लेंग विथ है स्माइलिंग एंड लाफ्टर ये सारी चीजे तो कितने संकेत आपके आसपास कोई लड़की पताना ना भूली तो मेरी प्यारे प्यारे दोस्तों फ्रेंड वीडियो को देख रहे हैं सारे जी अब यह फ्रांजा मजबिन लेला जो भी वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए कोई भी सवाल या सुजा हो कमिट बॉक्स बताना ना भूली तैंकि दोसो नो बैटार लेव बैटा